क्या बड़े शहरों में मकान किराए पर लेने के लिए पढ़ा लिखा होना अनिवार्य होगा? क्या मकान रेंट पर लेने के लिए अच्छे मार्क्स लाना जरूरी होगा? इसे सुनकर आपको अजीब लगा होगा। हमें भी एक पल के लिए ऐसा ही लगा था। एक ऐसी ही खबर बेंगलुरु से सामने आई है, जिसमें एक युवक को नंबर कम आने के कारण मकान नहीं मिला। यानी लड़का पढ़ा लिखा तो है, लेकिन मार्क्स बहुत कम थे, जिसके कारण मकान मालिक ने घर रेंट पर देने से मना कर दिया। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट काफी तेजी से वायरल हो रही है, जिसमें दावा किया गया कि मकान मालिक ने कम मार्क्स आने के कारण मकान देने से मना कर दिया। पोस्ट में दो व्हाट्सएप स्क्रीनशॉट अटैच हैं। पहले स्क्रीनशॉट में ब्रोकर और युवक के बीच बातचीत को देखा जा सकता है, जिसमें ब्रोकर द्वारा युवक से सारे दस्तावेज मांगे गए हैं। इसके साथ ही युवक से अपने बारे में कुछ लिखने को कहा गया है। युवक जवाब देते हुए लिखता है कि ठीक है, हम आपको दे देंगे। वहीं दूसरे स्क्रीनशॉट में देखा जा सकता है कि युवक ने सारे दस्तावेज ब्रोकर को दे दिए हैं। इसके बाद ब्रोकर का दिया जवाब देखने लायक है। ब्रोकर का कहना है कि योगेश माफी चाहते हैं, मकान मालिक ने आपका प्रोफाइल रिजेक्ट कर दिया है क्योंकि आपके 12th में 75% से मार्क्स कम हैं। मकान मालिक ने कम से कम 90% मार्क्स मांगे हैं। इस पोस्ट को एक ट्विटर यूजर शुभ ने शेयर किया है। यूजर ने पोस्ट करते हुए लिखा कि अंक आपका भविष्य तय नहीं करते हैं, लेकिन ये निश्चित रूप से तय करते हैं कि आपको बेंगलोर में फ्लैट मिलेगा या नहीं। इस पोस्ट के बाद लोगों के रिएक्शन सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहे हैं। आपको ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इसके साथ ही आप हमें अपना फीडबैक info@jusbroadcasting.com पर मेल भेजकर जरूर दें।